पवन अरू की एक बेहत रोमेंटिक फोटो सामने आई है जिसने फैंस का दिल चीत लिया इतनी नजदीक और इतनी केरिंग तो पहली बारी देखी जा रही है जिसमें अरू पवन के लिए पागल होती दिख रही है ये अपनी केरिंग बाहर नहीं दिखाते हैं लेकिन कमरे मे पहसते इनकी केरिंग शुरू हो जाती है ना जाने पवन के हाथ में क्या लग जाता है कि आरू पवन का हाथ पकड़ कर देखने लगती है चूमने लगती है पहले तो पवन अरू के पीछे से माइक लगाते हैं फिर वो माइक के तार पवन के अंगूठे में फस जाते और छोटन जाती है माईक के तान निकालते निकालते पवन के अंगूठे में काफी चूद लग जाती है अनुनीता घबरा जाती है चूबने लगे इस फोटो पर फैंस लगाता कॉमेंट और कॉमेंट करें कुछ लोग मचाग भी बना रहें इसन assurance दूसरे लिखा अब तो हातों में हात है तो कब औहुं में बाये होगी इनके लावे एक यूजण नहीं यह भी लिखा अरू का हाथ लगाते ही सब ठीक हो गया तो आप अवनरू की इस फोडो पर क्या कहना चाहेंगे कॉमेंट बॉक्स पर में जरू बताएं पवन्दी परुनीता की एक छूटी सी रुमैंटिक वीडियो सामने आई है जिसने फैंस के दिलों की धर्कने बढ़ा दी है ये वीडियो लंदन या पोट का बताया जा रहा है जब ये मुंबई के लिए लौट रहते उस वक्त इनकी फ्लाइट के लिए काफी वक्त था ऐसे में शायली ने अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो शूट किया लेकिन शायली ने कुछ ऐसा शूट कर लिया जो अभी तक फैंस को नहीं पता था पवन का वो रूप लोगों ने देख लिया जो अब तक किसी नहीं देखा था फैंस खुद पवन का ये रूप देकर हैलान है शायली को नहीं पता कि उनके वीडियो में ये सब कैसे और कप कैद हो गया शायली की वीडियो में पवन को फ्लाइंग केस करते देखा गया वो भी आरुनीता को जी यहाँ पहले तो पवन अरु दोरो अपना लंदन का एक्सपीरियंस बताते हैं अपने इवेंट की बारे में बताते हैं और लंदन की खुब सूरत जंगे भी शेयर करते हैं दोरों बताने कि लंदन में इन्हों ने खुब टाइम स्पेंड किया खुब मौच मस्ती की और धेर सारे इवेंट करने का मौका मिला लंदन के इवेंट से इनकी फैन फॉलोइंग और भी जादा बढ़ चुकी है यह सब बात करते करते पवन अरुनीता की तरह फ्लाइंग के होगी अरुपवन की एक केरिंग बहुत पसंद की जा रही है दोनों बहुत क्यूट लग रहे हैं इस वीडियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर क्लिक कर सकते हैं पवन्दी पर उनीता सायली और दानिश के धेर सारे फोटो सामने आ चुके हैं लंदन को ये भूल नहीं पा रहे हैं इसलिए बहां से आने के बाद भी ये वहां के यादगार पलो को शेयर कर रहे हैं इन्हें वहां से आने का बिलकुल मन नहीं कर रहा है लेकिन काफी दिन बाद अब इन्होंने इंडिया के लिए बैक पैक ही कर लिया है और ये स्टेशन पर उदास चेहरे के साथ दिखाई दिये हाला कि लंदन को ये उदास चेहरे के साथ तो बाय नहीं करते इसलिए इन्होंने स्टेशन पर भी इस टूर की लास्ट सेल्फी ली और लंदन टू पूर के लास्ट दिन के फोटोज शोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहे हैं फैंस पल के बिछाए बैठे हैं कि कब ये मुंबई आएंगे और कब फिर से इनके नए नए वीडियो सामने आएंगे जब से फैंस को पता चला कि आज ये मुंबई आने वाले तो इनके कुछ पवन अरू के फैंस को इनके लिए बहुत लगाब हो गया है और जब किसी से दिल लग जाता है तो उसको लेकर चिंता बढ़ जाती है ऐसा ही कुछ हाल पवन अरू के फैंस का भी है फिलाल तो एयरपोर्ट बारे फोटोस में आप देख सकते हैं कि ये बहुत जल्दी फोटो में पवन अरू बहुत कूल अंदाज में नज़र आ रहे हैं सबने इस टूर को खूब इंज़ॉय किया है उमीद है कि पवन अरू के फैंस को भी इनका ये टूर पसंद आया होगा पवन अरू की नए प्रोजेक्ट की फोटो सामने आ गई हैं मतलब जल्दी इनका एक और धमाकेदार इवेंट होने वाला है जिसको लेकर ये मीटिंग करने गए और वहीं से इन्हों ने ये फोटो शेर किया है फोटो में पवन दीब खोष सेलफी लेते नज़र आ रहे है इस सेलफी में पवन अरूनिता तो मौजूद हैं ये साथी साइली और तीन लोग और भी है जिसमें एक महिला भी है और ये सब इनके नए प्रोजेक्ट से जुड़े लोग हैं लंदन में पवन अरू को लगातार नए प्रोजेक्ट मिले है और फिर से नए प्रोजेक्ट क औफर किया गया जिसकी फोटोस सामने आचुकी है फोटोस में आरुनिता का लुक बहुत अलग लग रहा है और एलगने ता का यह वैस्टन लुक भी लोगों को पसंद आ रहा है वैसे तो मार्णिता आप साढ़ी में ही इवेंट पर जा रही भी वैस्टन लुक फिर हैं कि क्या यह नया प्रोजेक्ट का हिस्सा है और नया इवेंट कब आने वाला है आपको बता दें इन्हें अभी कुछ दिन और लंदन में रहना होगा पैसे तो कहा जा रहा था कि इनके लंदन में खत्म हो चुकी है और जल्दी है इंडिया आने वाले हैं लेकिन ऐसा और नहीं हुआ करीब एक मेहना होने जा रहा है इने लंदन में इवेंट करते हुए। नइप जनवरी फरंवरी पर से लंदन में इवेंट कि सामने आया है इसे देखने के बाद यकीनन आप कॉमेंट किये बिना रह नहीं पाएंगे हम बात अरुनीता की कान है जो फिर से लोगों का एंटर्टेंडमेंट करती देखी गई इस बार अरुनीता को पंजाबी स्टक के साथ डांस करते देखा जा रहा है जिहां अरुनीता, दानिश और साइली तीनों आजकल शीशा बड़ा छेड़ता गाने पर बिंदास होकर डांस करे है अरुनीता वाकई इस गाने पर डांस करते बहुत क्यूट लग रही है दानिश न अपने चैनल के लिए वीडियो शूट किया है लंदन में ही खुले मैदान में ये तीनों घास पर डांस करते देखे जाने अरुनीता इन स्टैप्स पर बहुत दीज जाड़ा क्यूट लग रही है उनके चेहरे के एक्स्प्रेशन ने फैंस का देल जीत लिया वहीं साइली भी मस्तो कर डांस कर रही है और दानिश का तो कोई जबाब ही नहीं अब लोग इस वीडियो में पवन को मिस्स करें कि आखिर वो क्यों कहीं नहीं दिख रहे है तो हम आपको बता दे कि पवन भी इस वीडियो में शामिल है और फिर अगर अरु के पास पवन होते तो मज़ा ही आ जाता वैसे पवन है का जहां ये तीनों हो वहां पवन नहों ऐसा होई नहीं सकता तो आपको बता दे पवन क्या करें ये तीनों जब डांस कर रहे थे तो पवन इनकी वीडियो बनाने में लगे पवन का फोकस आरुनिता परी था वो आरुनिता का डांस देकर हसी नहीं रोक पा रहे थे तभी लास्ट में आरुनिता हसी के मारे लोड़ पोर्ट हो जाती है क्योंकि पवन उनकी वीडियो बनाते बनाते आरुनिता से कुछ इशारे कर रहे थे उनके डांस की नकल उजा रहे थे इसे देखकर अरुनीता भी खुब अस्ती है आपको बता दें बहुत जल्द ये चारों लंदन से बापस इंडिया आने वाले हैं ऐसे में लंदन की खुबसूरत यादें भी सजो कर रख रहे हैं इने जैसे ही अपने कंसर्ट से टाइम मिलता ये अपने चैनल के लिए वीडियो बना दें ये चारों एक दूसरे में बहुत मस रहते हैं जी हां लंदन में एक इवेंट के दौरान पवन अरू रोमेंटिक अंदास में नज़र आए और यहां भी अरू की केरिंग करते नज़र आए पवन जी हां आज तो पवन को अरू के हातों से चॉकलेट खिलाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया जब पवन अरू का यह लाड़ प्यार कैमरे में कैद होता देखा जाता है तो पवन कुछ देर के लिए चॉक जाते हैं और वो फौरन अपना हाथ हटा लेते हैं जी हां वीडियो में आप देख सकते हैं पवन अरू अपने इवेंट के लिए तयार खड़े होते हैं के स्टेज के पीछे उस वीच मस्ती के मून में आ जाते हैं